Hello, welcome back to E education channel. आज हम constable की रिक्रूटमेंट डिस्कस करने जा रहे हैं और ये वैकेंसी रिलीज किया गया है Central Selection Board of constable Bihar के द्वारा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें किसी भी अदर स्टेट का कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। तो हम वेरी क्रिस्पी, बहुत ही शॉर्ट में एंड फुल डिटेल के साथ examination pattern, syllabus, physical standard and physical efficiency, right, each and everything हम इसमें डिस्कस करेंगे। So let's start it. So, uh, अगर आप constable के प्रीवियस ईयर का, पिछले साल का क्वेश्चन पेपर और सॉल्यूशन का क्लास लेना चाहते हैं या रीडिंग मटेरियल लेना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, राइट। अगर आपको किसी भी प्रकार की सरकारी जॉब चाहिए, चाहे वो ट्वेल्थ लेवल का हो या फिर पीजी या डिग्री होल्डर तक का के लिए हो, तो आप हमें लिख सकते हैं या पेज को फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलता रहे। आपको जिस प्रोफाइल की जॉब चाहिए सरकारी नौकरी में, आप हमें बताइए, मैं आपको लाके उस प्रोफाइल की वैकेंसी ज़रूर दूंगा। सो डिस्कस करते हैं इस रिक्रूटमेंट के बारे में। सो, तीन चरणों में जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस होगा इसका। वो तीन चरण होगा। फर्स्ट फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, फिर रिटेन होगा, फिर फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा। ये तीन चरण होंगे रिक्रूटमेंट प्रोसेस के, राइट। तो यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो ट्वेल्थ पास कैंडिडेट, चाहे वो किसी भी बोर्ड से हो, अप्लाई इसमें कर सकता है, राइट। एज की बात करें तो अट्ठारह से पच्चीस एज रखा गया है और इसमें जो S C S T candidate हैं उनके लिए जो है यहाँ पे पाँच साल का एज रिलैक्सेशन है और जो कैंडिडेट यहाँ पे पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग है, उनके लिए दो साल का और पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए तीन साल का एज रिलैक्सेशन रखा गया है। सो, अब अगर बात करें फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की, तो जिसमें कि हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर जो है मिनिमम हाइट होना चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए। फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे देखिए पिछड़ा वर्ग की जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष हैं मेल कैंडिडेट, उनके लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर है। अनुसूचित जाति जनजाति के लिए भी एक सौ साठ सेंटीमीटर है और सभी महिलाओं के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट रखा गया है। जहाँ तक चेस्ट की बात है, नॉर्मल कंडीशन में इक्यासी सेंटीमीटर और एक्सपेंशन मतलब सांस भरने पे पचासी से छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए। यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर का, जैसे सपोज कीजिए आपका इक्यासी नहीं बयासी है या तिरासी है, तो आप अगर सांस लेंगे तो आपका उसके अकॉर्डिंग पाँच सेंटीमीटर फूलना कंपलसरी रखा गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई फिजिकल आपका, अ, इफ़िशियंसी, जिसमें कि, अ, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 79 टू 84 रखा गया है और सभी महिलाओं के लिए जो वेट है वो 48 केजी रखा गया है, ठीक है। तो ये हो गया आपका physical standard test. Physical like written examination की बात करें तो 100 नंबर का आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, 100 क्वेश्चंस होंगे और इसमें ओ एम आर सीट पे जो है आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं होने वाला है, राइट। तो इसमें क्वेश्चंस क्या पूछे जाएंगे, तो इसमें अगर क्वेश्चन पूछे जाने की बात है तो टेंथ लेवल का जो है आपका हिंदी, इंग्लिश, गणित, सामान्य विज्ञान जिसमें कि history, geography, civics and economics पूछे जाएंगे, एंड विज्ञान, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, राइट। तो इस सब से रिलेटेड और सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान एवं समस्त समसामयिक मामले से संबंधित वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो मैं जो है करेंटली अगर E education का प्लेलिस्ट विजिट करोगे तो वहाँ पे प्रीवियस ईयर के या लाइक अगर आप करंट अफेयर की बात करें तो एवरी मंथ का करंट अफेयर्स का लेक्चर अवेलेबल है। आपको कुछ और चाहिए तो आप हमें लिख सकते हैं, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं, राइट। सो अब यहाँ पे देखिए द्वितीय चरण में जो रिटन एग्जामिनेशन हो, लाइक फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, शारीरिक दक्षता एग्जाम जो होगा उसमें 50 नंबर होंगे और जो अगर 50 नंबर मिल जाएगा, अगर एक मील, एक मील बराबर 1.6 किलोमीटर अगर चाल 5 मिनट से कम में कंप्लीट करता है तो 50 के 50 नंबर मिल जाएंगे। अगर 5 मिनट से लेके 5 मिनट 20 सेकंड तक तो 40 जो है अंक मिल जाएंगे। 5 मिनट से पाँच मिनट बीस सेकंड से लेके पाँच मिनट चालीस सेकंड तक 30 नंबर मिल जाएंगे। तो इसी तरह जो है बीस बीस का अंतर पे आपको जो है इसमें दस दस नंबर कम होते जाएंगे, राइट। तो ये हो गया। उसके अलावा अगर आप देखेंगे यहाँ पे, बट आपको 20 अंक लाना ही है क्वालिफाइंग। अगर 20 से कम, अगर 5 मिनट जो है 4 मिनट 40 सेकेंड से कम टाइम लिया, ये महिलाओं के लिए यहाँ पे देखिए चार मिनट चालीस सेकेंड में आपको ये दूरी कंप्लीट करना है 1 मिनट का। अगर इससे ज़्यादा टाइम लगा तो आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। और यहाँ पे देखिए गोला फेंक जो है 25 अंक मिलेंगे इसमें। 16 पाउंड का फेंकना है, 16 फीट है ना, 16 फीट से 17 फीट 9 अंक, ठीक है। और यहाँ पे 18 से 19 फीट 17 अंक। तो इसी तरह जो है ये अंक बढ़ते रहेंगे। एंड यहाँ पे गोला फेंक में महिलाओं के लिए जो है 16 फीट से ज़्यादा 25 अंक, अगर 12 फीट से 13 फीट से 12 फीट से कम फेंका तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो उसी तरह मेल कैंडिडेट में है 16 फीट से कम फेंकेंगे तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। हाई जंप 25 नंबर के हैं, जिसमें कि अगर 13 अंक 4 फीट अगर आप दौड़ फीट हाइट लगाते हैं तो 13 अंक मिलते हैं। 4 फीट 8 इंच तो 21 नंबर, बट आपको 4 फीट करना ही पड़ेगा। अगर आप 4 फीट हाई जंप लगा लेते हैं तो फिर आप सेलेक्ट हो जाओगे, अदरवाइज आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, राइट। सो ये चीज़ें महिलाओं के लिए 3 फीट मिनिमम रखा गया है। तो ये फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट है। अगर आप नंबर ऑफ़ वैकेंसी की बात करें तो 76 नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ हैं, जिसमें जनरल के लिए 40, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए सात, अनुसूचित जाति के लिए पाँच, अनुसूचित जनजाति के लिए थ्री, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए सात, पिछड़ा वर्ग के लिए तेरह एंड पिछड़ा वर्ग पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए एक। तो 76 नंबर ऑफ वैकेंसी है और इसमें एप्लीकेशन फ़ीस 675 रुपीज़ है। और जो बिहार के मूल निवासी हैं, अनुसूचित जाति, जनजाति और राज्य के मूल निवासी सभी वर्ग के महिलाओं के लिए, है ना, और थर्ड जेंडर जैसे कि लाइक थर्ड जेंडर जो है आ, उनके लिए एक सौ अस्सी रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है। ऑनलाइन आप पे कर सकते हैं। वेबसाइट है C S B C dot B I H dot N I C dot in, right. तो यहाँ पे प्रोहिबिटेशन डिपार्टमेंट में जाके आप अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर तिरपन हज़ार तक सैलरी का लेंथ दिया है, बट स्टार्टिंग सैलरी आपको इक्कीस हज़ार सात सौ नहीं, आपको अट्ठाईस हज़ार के आसपास मिलेगा। और इसमें जो है ये इक्कीस हज़ार सात सौ जो है इस पर आपको पीएफ मिलेगा, ग्रेचुटी मिलेगा, एचआरए मिलेगा, बोनस मिलेगा, लॉट्स ऑफ अदर अलाउंसेस आपको इसी बेसिस पे मिलेगा। अगर बारह परसेंट पी एफ दे रहा है तो इक्कीस हज़ार सात सौ का बारह परसेंट आपको मिलेगा, ठीक है, वो आपके अकाउंट में ई पी एफ ओ अकाउंट में सेव होगा। ओके, सो यहाँ पे देखिए आपका तेरह जो है सितंबर लास्ट डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने का, एंड जो है तेरह अगस्त से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है। तो आप फॉर्म फिल कीजिए, किसी भी तरह का कोई दिक्कत आता है तो आप हमें लिखिए, आप हमें कमेंट कीजिए, आप हमें किसी भी टाइम Instagram, फेसबुक, लिंक्डइन सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप वहां से जाके आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। स्टडी से, एजुकेशन से, करियर से, जॉब से किसी भी तरह का इशू हो आप कमेंट कीजिए। Twenty four hour I am available, मैं आपको मैक्स जो है ट्वेंटी फोर आवर में रिस्पॉन्स कर दूंगा। So good luck, thanks for watching this video, thank you.